हरियों प्रिदर्सकों मैं हूँ पंडित बलराम पांडे हाजिर हूँ 6 जनवरी 2023 आज का राशी फल लेके बात करेंगे किन राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशी वालों को बेहद साउधान रहने की जरूरत है क्योंकि चंद्रमा आज राहू के निशत्र में गोचर करेंगे तो मेस से लेके मीन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा जानेंगे तो राशी के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशी मेस मेस राश के लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने बाला है आज भाई बंदों के बीच यदि पहले कोई बाद विवाद था, मन मुटाओ था वो दूर होगा और भाई बंदों के बीच प्रेम बढ़ेगा यदि आप किसी परिच्छा प्रतियोगता की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी आज दामपत्य जीवन शुग में रहने वाला है और स्टिडेंट को भी मन चाही सफलता मिलने वाली है दामपत्य जीवन में आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि अपने बाणी में आप सयम रखें जिससे दिन के उत्तरार्ध में कुछ इस्थितियां ऐसी बन सकती है कि बाद विवाद मन मुटा हो सकता है उससे बचने के लिए जो की बहुत खास समस्या तो नहीं है प्रेम भाव बना रहेगा परन्तो आपको अपने बाणी में भी कंट्रोल रखना होगा बात करें स्वास्त की तो स्वास्त में कोई समस्या नहीं है स्वास्त बेहतर रहेगा और पूरा दिन इनर्जी आपके अंदर बनी रहेगी जिससे आप हर काम को अच्छे ढंग से और शीगृता से कर सकेंगे इससे लोग प्रुहावित होंगे और आपके मान सम्मान में ब्रद्धी होगी निवेश आप कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं वरसरास की वरसरास के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है आज घर परिवार में खुसी का महल रहेगा घर परिवार के quna का support मिलेगा आज स्वास्त बहतर रहेगा स्वास्त में कोई यदि समस्या पहले से चल रही थी उससे आपको चुटकारा मिलने वाला है आज कार च्छेतर में वर्क्पलेस में लोगों का शह कर्मियों का आपको support मिलेगा जिससे सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे आज यदि आप किसी से मिलना चाहते थे बहुत समय से या कोई मीटिंग important मीटिंग करना चाहते थे किसी मिसे में निर्णे लेना चाहते थे तो उसके लिए आज का दिन सफलता दयक रहेगा आज आप मिल सकते हैं मीटिंग कर सकते हैं स्वास्त की बात करें तो स्वास्त अच्छा रहेगा इस्टुडेंट को भी आज सफलताएं मिलने वाली हैं और कल की महनत का फल आज आपको मिलने वाला है और बात करने निवेस की तुर्वेस आप कर सकते हैं और दाम पत्य जीवन भी सुख में रहेगा अब बात कर लेते हैं मिथुनराज की मिथुनराज के लोगों के लिए आज का दिन यस किर्थी बढ़ाने वाला होगा सामाज में लोगों के बीच आज आपका मान सम्मान बढ़ने वाला है यह प्रतिष्ठा में ब्रद्धी होने वाली है कारोबार के छेत्र में आपको सफलता मिलने वाली है यदि आप कोई नया व्यापार या कोई नया कार शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज का दिन अच्छा रहेड़ा आज दामपत्य जीवन भी सुक में रहेगा दामपत्य जीवन से सपोर्ट मिलेगा और यदि आप कोई नए रिष्टे की सुरुआत करना चाहते हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा बात करें निवेस की तुनिवेस आप कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं करकराज की तो करकराज के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा आज आपको कोई बड़ी यात्रा का मौका मिल सकता है विदेश यात्रा आया घर से दूर यात्रा का मौका मिल सकता है और यात्रा देखने के बाद ही यात्रा करें और स्टुडेंट को भी आज सफलता तो मिलेगी परन्तु मेहनत अधिक करना होगा तभी सफलताइं प्राप्त होंगी दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन आज सुख में रहने वाला है और स्वास्त में कुछ समस्या पेट जन तकलीफ हो सकती है अपने स्वास्त का आपको विशेश रूप से ध्यान रखना होगा निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं परन्तु अच्छे से जान परकले और इसके बाद ही निवेश करें अब बात कर लेते हैं प्राप्त होने वाला है यदि कहीं पैसा फसा हुआ था तो आज प्राप्त हो सकता है उसके लिए आपको मेहनत तो करनी होगी कोशिस तो करनी होगी परन्तु चांस हैं कि आप यदि कोशिस करते हैं प्रयास करते हैं तो फसा हुआ पैसा मिल सकता है दामपत्त जीवन की बा तो मियनत करने से पीछे ना हटें वहीं बात करें निवेस की तो निवेस आप कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं कन्या राज की कन्या राज के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं रहेगा यदि आप हर काम को सही तरीके से करते हैं गलत तरीके से नहीं करते हैं तो ज्यादा बेतर कहा जाएगा यदि आप गलत तरीके से कोई काम करने की कोशिस करेंगे तो आप फंस सकते हैं आपको उपर आरोफ प्रतारोफ लग सकता है और खासकर सरकारी छेत्र के कामों से आज बचना चाहिए यदि करना ही चाहते हैं तो तो सही तरीके से करें और सहत में बात करें या स्टुडिन्ट को भी आज कहीं न कहीं देखा जाए स्वास्त में कुछ समस्याइं आज सकती है या तो अपने स्वास्त का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए और दामपत्ती जीवन की नहीं कहा जाएगा आज मन मुटाओ जैसे स्थिति पैदा हो सकती है निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं परन्त कोई बड़ा निवेश ना करें किसी जानक्यार विक्त की सलाह ले ले अच्छे से रिसर्च कर ले इसके बाद लगे तो ही निवेश करें अब बा को कि च्रब्नेंंmers ना करने को कि नहीं कि चोटी बातों को लेकर बड़े लड़ाई जघरे हो सकते हैं तो तो दामपत्य जीवन आज सामान रहेगा और इस्टुडेंट को आज 50-50 दिन कहा जाएगा जितनी मेहनत उतनी सफलता मिलने वाली है निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए परन्तु दिन का पूरे दिन का यह रिजल्ट हम देखें तो कहीं न जल्ट होगा परन्तु मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है और अपने स्वास्त का ध्यान रखना है तो दिन को बहतर बनाया जा सकता है अब बात कर लेते हैं व्रश्चिक राज की व्रश्चिक राज के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए तो कहीं न कहीं महत्त अधन स्वास्ट प्रश्चिक रखने मारे की जरूरत होगी पहले से चले आरहीं विमारी आपको अद्म सकती है ऑर वहें बात करें दामपत्य जीवनान आज शामान रहेगा पर अधिन के उत्रार्ण में कुस बार विवाद हो हो सकते हैं और स्टुडेंट के लिए भी आज के दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा आज आपको मांसिक किंसंजश इस्ति बन सकती है और निवेश की बात करने से बिल्कुल आज बचना चाहिए अब बात कर लेते हैं धनुराश की धनुराश के लोगों के लिए आज का दिन कहा जाए अधिक खर्च की स्तिती है वे की स्तिती बन सकती है आपको अपने खर्च में बें कंट्रोल रखना होगा और किसी से चोटी छोटी बातों को लेकि यहीं से स्टीवा बन सकता है या चोन चपेट लगने की संभावना है वहीं बात करें दामपत्य जीवन की दामपत्य जीवन आज बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा और इस्टुडेंट को भी आज अपने स्वास्त का विशेश दुरूप से ध्यान रखना चाहिए बात करें निवेश की तो चाहिए मकर्राश के लोगों के लिए आज बहुत जरूरी है कि आप काम को बड़े प्रफेस्टनल तरीके से करें हर काम को अच्छे से जान्स परकलें उसके वारे में अच्छे से प्लानिंग बना लें और इसके करें तो आपको सफलताय मिल सकती है आज यदि कोई आपको कुछ कहता भी है तो आपको अपने बाड़ी में कंट्रोल रखना होगा हर व्यक्ति को अपने तरह से नहीं सोचना हर व्यक्ति को अलग-अलग तरीके से सोचना होगा क्योंकि आप जिसको सोच रहें कि आप उसके उपर विस्वास कर रहें आपका वो हित करने बाला है तो हो सकता है कि आपके साथ वो विस्वास धात कर सकता है आपके विस्वास पात्र लोग ही आपको धोखा दे सकते हैं तो आपको सौधान रहना होगा और पूरे दिन को शुरूल भी करना होगा अपने फाइनेंस को अपने स्वास्त को अपने हर काम को शुरूल करके यदि आप चलते हैं तो दिन को बहतर बनाया जा सकता है बात करें दामपत्य जीवन की तो दामपत्य जीवन डिबेंड करेगा आपको उपर यह आप अपने लाइफ पार्टनर का सम्मान करते हैं तो बातें ज्यादा भी करने से बच सकते हैं यह स्टुडेंट को जरूरी होगा कि आप ब्रहमित ना हो आज का समय सोशाल मीडिया का है तो उसमें फंस के नहीं रहना है आपको अपने पढ़ाई में ध्यान देना है दिन को बेहतर आप बना सकते हैं बात करें निवेश की तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए अब बात कर लेते हैं कुम्हराज की कुम्हराज के लोगों के लिए आज का दिन बेहद लाबदायक रहने वाला है आज बिगड़े हुए काम बनने वाले हैं खास कर एस्टुडेंट के लिए चात्रों के लिए आज के दिन बहुत अच्छा रहेगा और यदि आप management field या banking sector या finance से सम्मंदित कोई पढ़ाई कर रहे हैं यह सभी चात्रों को विशेश रूप से आज सफलता मिलने वाली है आज मन चाही सफलता आपको प्राप्त होने वा यह सब चीजें आप इनसे जुड़े हुए भी काम कर सकते हैं दामपत्य जीवन भी आज सुख में रहेगा और यह स्टुडेंट को भी जैसे हमने बता दिया कि मन चाही सफलता मिलने बाली है और स्वास्त की बात करें तो स्वास्त भी बेतर रहेगा हां थोड़ी साउधा भी रहना होगा क्योंकि मौसम की बिमारियां पकड़ने के भी चांस हो सकते हैं थो मौसम की बिमारियों से बच्कते हैं तो कोई खास समस्या-ज। में नहीं रहने वाली है और बात करने दो नभीयस की तुर्वियस आप कर शकते हैं तो आपके लिए आज कर दिन भेटर है बस आपको इस दिन को सही ढंक से यूज़ करना है अच्छे समय का सही यूज़ करना बहुत जरूरी होगा, माकी कोई खाorden समस्या नहीं रहने बाली है अब बात कर लेते हैं मीन राजकी, मीन राजक के लोगों के लिए आज सरकारी शक्तर से सयोग मिलने वाला है सरकारी अधिकारियों को सयोग प्राप्त होने की वज़े से आज आपको सफ़ताएं मिलने वाली हैं और यदि सरकार से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था समस्याइं चल रही थी उससे भी आज छुटकारा मिलने वाला है और वहीं बात करें स्वास्त की तो स्वास्त में कोई खास मस्या नहीं है बस आपको मौसम के बिमारियों से बचके रहना होगा बाकि कोई खास समस्याएं नहीं दिखाई दे रही हैं दामपते जिवन भी सुह में रहने वाला है और एस्टुडेंट को भी आज शफलता तो मिलेगी परन्तु मांजिक टेंसन भी हो सकता है तो आपको इससे बचके रहना चाहिए या आप कोई प्रापरटी का काम करना चाहते हैं या जमीन से जुड़ा हुआ कोई काम करना चाहते हैं या गाड़ी वाहनों गhरा कोई लेना चाहते हैं या उससे जुरा हुआ कोई काम करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बहतर रहे और निभेस भी आप कर सकते हैं तो आज का दिन मीन राशी वालों के लिए बहतर रहने वाला है, सफलता दैक रहने वाला है, बस पूरे दिन को सावधानी पूर्ण बिताने की जरूरत होगी, बांकि कोई खास समझ्याई नहीं रहने वाली है। तो दर्सकों यह रहा मेंस राश से मीन राश तक का आज का राशी फल, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे तब तक के लिए हरियों।